जय श्री कृष्णा, श्री राधे राधे, सुबह की राम राम जी। प्यारी सी सुबह की सभी को वेरी गुड मॉर्निंग जी और छोटों को बहुत सारा प्यार। तो मैं आज जल्दी उठ चुकी थी तो जल्दी उठने का फ़ायदा ये हुआ कि मेरे सभी काम झटपट झटपट हो गए। आराम से मैंने सारे काम अपने ख़त्म किए। चीनू क्योंकि सो रहा था, इसलिए मुझे कोई दिक्कत भी नहीं हुई। आराम से मैंने सारे काम किए। यहाँ गाय के पास आई थी मैं पहले सफ़ाई करने, पर गाय को थोड़ा लेट उठने की आदत है तो वो उठने को ही तैयार नहीं थी। तो मैंने सोचा चलो पहले घर के अंदर की झाड़ू लगा देती हूँ। मेरा घर बहुत ही बड़ा है तो झाड़ू लगाने में मुझे एक घंटा लग जाता है। तो यहाँ मैं घर के अंदर की सफ़ाई कर रही हूँ। आज जल्दी उठने का एक कारण ये भी है क्योंकि हमारे जो बाबूजी हैं वो आज भोपाल जाएँगे दवाई लेने। वो रूटीन चेकअप के लिए जाते हैं, मंथली उनकी दवाइयाँ रहती है। जब एक मंथ कंप्लीट हो जाता है तो फिर वो डबल से जाते हैं तो चेकअप भी करवा लेते हैं और उनकी अगर दवाइयाँ चेंज करनी होती है तो वो चेंज भी करवाते हैं। रूटीन चेकअप है उनका ये तो हर मंथ जाते ही हैं। कभी कभी दो दो महीने के अंतर में भी जाते हैं अगर स्वास्थ्य सही रहता है तो। अभी भी वो ठीक है, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है, ये जस्ट रूटीन चेकअप है। तो वेदू के पापा भी जा रहे हैं और उनको साथ में ही लेके जा रहे हैं, यानी साथ में जाते हैं, साथ में लेके आते हैं। तो अभी निकल जाएँगे अर्ली मॉर्निंग तो वो शाम तक फिर आ जाएँगे चार पाँच बजे तक। तो इसीलिए मैं अपने काम जल्दी फिनिश कर रही हूँ क्योंकि वेदांश चले जाएगा स्कूल तो चीनू को अकेले संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसके पापा भी घर पे नहीं रहेंगे तो मैं परेशान हो जाऊँगी और काम भी नहीं कर पाऊँगी क्योंकि बाकी काम तो छोड़ सकती हूँ मैं, पर जो गाय की सेवा का काम है वो तो मुझे करना ही पड़ता है। उनको दाना, पानी, भूस सब कुछ मुझे ही करना रहता है। तो इसीलिए मैं सबसे पहले सारे काम ख़त्म कर रही हूँ ताकि कोई दिक्कत ना आए। यहाँ मैं आँगन की सफ़ाई करने आई हूँ। यहाँ पे लकड़ियाँ यहाँ वहाँ फैली पड़ी थी क्योंकि वेदांश है ना, यहाँ वहाँ पटक देता है तो वो सबको समेटने में टाइम लगता है। तो यहाँ मैंने लकड़ियाँ सोफ़े पे ही रख दी क्योंकि वो सोफ़े पे ज़्यादातर सामान ही रखा था, कोई बैठता तो है नहीं क्योंकि हम लोग तो तखत पे बैठते हैं। तो यहाँ मैं अपनी झाड़ू लगाना स्टार्ट कर चुकी हूँ। तो ऐसे ही मेरा काम चालू हो जाता है बाहर का। जल्द ही मैं अपनी झाड़ू लगाना चाह रही हूँ ताकि ये झाड़ू का काम कंप्लीट हो जाए। तो मुझे वेदांश का टिफ़िन भी बनाना है। अगर इस बीच चीनू उठ गया तो वो परेशान करेगा, इसीलिए मैं जल्द से जल्द ये काम फिनिश करना चाह रही थी। तो जल्दी जल्दी लगा रही थी झाड़ू क्योंकि मैंने आपको बताया मेरा घर बहुत बड़ा है, अंदर बाहर पूरे घर की सफ़ाई करनी पड़ती है, झाड़ू लगाना पड़ता है। कभी कभी अगर चीनू उठ जाता है तो एक साथ नहीं लगा पाती, फिर मुझे बाद में लगाना पड़ता है। हाफ हाफ कर लेती हूँ, अपना काम डिवाइड कर लेती हूँ, फिर मैं एक साथ ना लगा के फिर बाद में कर लेती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, तो मैं बाद में भी कर लेती हूँ। तो फ़िलहाल तो चीनू सो रहा है इसलिए मुझे कोई टेंशन नहीं है।
वेदांश के टिफ़िन के साथ साथ मुझे खाना भी जल्दी बनाना है क्योंकि ये लोग भोपाल निकलेंगे, उससे पहले ही खाना रेडी हो जाना चाहिए। जल्दी खाना बन जाएगा तो वो जल्दी निकल पाएँगे। तो मैं अपने काम फिनिश करके सबसे पहले खाना बनाना है तो नहाना धोना, उसके बाद खाना बनाऊँगी और खाना कंप्लीट होने के बाद सबको खाना खिलाना भी है। तो अभी तो वेदांश को उठा के तैयार भी करना है। तो यहाँ मैंने आँगन की झाड़ू तो लगा दी थी, पर यहाँ जो ग्राउंड है इसकी भी सफाई करनी पड़ती है क्योंकि वेदांश स्कूल से आने के बाद है ना यहीं खेलता है और वापस डेली फैला भी देता है तो फैल डेली उसको जमाना भी पड़ता है, साफ़ भी करना पड़ता है। गाँव में ऐसा ही है, रहता है कि जो खला रहता है ना सामने जो भी ग्राउंड रहता है, आँगन रहता है तो सब जगह की झाड़ू लगानी ही पड़ती है, डेली लगानी पड़ती है क्योंकि कब मेहमान आ जाएँगे कुछ पता नहीं रहता है। तो यहाँ कल मैंने धूप में गाय बांधी थी, इसलिए यहाँ गोबर पड़ा था तो मैंने गोबर उठा दिया। उसके बाद झाड़ू से सफाई भी कर दी। सफाई करने के बाद पूरे ग्राउंड की झाड़ू भी लगाई थी मैंने। सफाई तभी कंप्लीट होती है, अगर थोड़ा सा भी कचरा पड़ा रहता है ना तो वो अच्छा नहीं दिखता है। और अधिकतर है ना कोई भी आता है ना तो यहाँ इसी हिस्से में ज़्यादा धूप रहती है, तो यहीं पर बैठना सभी लोग पसंद करते हैं। मुझे भी यहीं बैठना अच्छा लगता है सुबह दिन में, पर मैं दिन में वीडियो नहीं बना पाती हूँ क्योंकि साथ में मैं काम भी करती रहती हूँ ना, इसीलिए मैं यहाँ की मॉर्निंग की धूप वाली वीडियो नहीं बना पाती हूँ, थोड़ी सी बनानी बना पाती हूँ क्योंकि अंदर के ज़्यादा काम रहते हैं। चीनू को बिठा देती हूँ उसके पापा के साथ तो अधिकतर वही बैठता है। मैं तो अधिकतर कपड़े वपड़े डालना हो तभी उतनी जगह में मेरा यूज़ रहता है, बाकी तो मैं बहुत कम निकलता है। तीन चार बजे के आसपास शाम के टाइम पे हम ज़रूर चीनू और हम मस्ती करते हैं, घूमते हैं वहाँ पे, तो वो समय रहता है हमारा क्योंकि उस टाइम पे ज़्यादा लोग आते नहीं, पर मॉर्निंग में हाँ ज़रूर मेहमान कोई ना कोई आता रहता है, तो इसीलिए मुझे यहाँ पे सफाई करनी पड़ती है। उसके बाद मैं अंदर आई हूँ तो मुझे देख के गाय खड़ी हो गई, वो भी समझ गई थी कि अब तो उठना ही पड़ेगा क्योंकि दिन भी काफ़ी चढ़ गया था, उजाला भी हो चुका था, उजाला हो गया था, इसलिए गाय भी उठ गई। उनकी सफाई करी मैंने, गोबर उठाया, फिर झाड़ू लगाई और झाड़ू लगाने के बाद उनको भूस डाल दिया। भूस डालने के बाद दाना तो उनको डालना ही पड़ता है, नहीं तो वो भूस खाती ही नहीं है क्योंकि हरियाली नहीं है ना, खेत में तो है पर ये मुझे जाने नहीं दे रहे हैं क्योंकि ठंडी हवा से ना वैसे ही सर्दी हो रही है, चीनू भी छोटा है तो सीधे सीधे फ़र्क है ना चीनू को पड़ता है, उसकी सर्दी ठीक हो नहीं रही है तो उसे उसकी दवाइयाँ तो ऑलरेडी चल ही रही है, इसलिए भी खेत में जाना नहीं होता है। खेत में हमने बहुत सी चीज़ें लगाई हुई हैं। यहाँ मैंने पानी भी भर लिया, पानी के साथ थोड़ी मस्ती भी कर ली क्योंकि ताज़ा पानी रहता है ना मोटर का, बहुत अच्छा गरम गरम सा लगता है। पानी भरने के बाद मैंने सब्जियाँ काट के रख दी थी, यहाँ आलू गोभी की सब्ज़ी मैंने रेडी कर दी है। और खाना बनने के बाद, खाने के बाद बाबूजी और चीनू के पापा जा रहे हैं डॉक्टर के पास, तो मैं उनको बाय बाय कहने आई थी, राधे राधे बोला उन्हें और फिर गेट लगा के अंदर आ गई। फिर चीनू को नहला दिया, नहलाना धुलाना करने के बाद उसे रेडी किया क्योंकि उसे सर्दी है, इसलिए मैं ड्रायर से उसको गर्म हीट दे रही थी ताकि ज़्यादा देर उसके बाल गीले ना रहें क्योंकि उसके बाल बहुत बड़े हैं ना तो गीले में ज़्यादा सर्दी होने का डर रहता है। उसके बाद उसके नेल्स जो थे ना, वो भी बहुत बड़े बड़े हो गए थे तो नेल्स भी उसको खेल खेल में लगाकर कट कर रही थी मैं। उसके साथ खेलते रहो ना तो वो सब काम आसानी से करने देता है। और अगर अपन डांटने की सोचो ना कि डांट के अपन काम कर ले तो वो इम्पॉसिबल हो जाता है। फिर वो है ना डबल जिद करता है, फिर वो हाथ ही नहीं लगाने देता है। तो मैं उसको खेल खेल में उसके नेल कट कर रही थी। ऐसे मैंने उसके हाथ और पैरों के नेल कट कर दिए।
शाम हो चुकी है, वेदू स्कूल से आ चुका है और चीनू तैयार है, बिल्कुल रेडी है उसके साथ खेलने के लिए। तो वेदू उसके साथ मस्ती कर रहा है बार बार गेट के बाहर जाके उसको ऐसा शो करा रहा है कि मैं वापस जा रहा हूँ स्कूल। <laughs> पर वो भी समझ गया है कि यूनिफॉर्म तो पहनी ही नहीं है भैया ने। है ना वेदांत? आज का स्कूल कैसा रहा?
आज मेरा पेपर था संस्कृत का तो वो बहुत अच्छा हो गया है।
हम्म।
और मैं बहुत खुश हूँ मेरा पेपर भी अच्छा गया है और आज मैं भाई के साथ बहुत सारा खेलूँगा।
हाँ।
आप स, आप सबको पता है बाईस तारीख को तो दिवाली है क्योंकि राम मंदिर की ओपनिंग है।
अच्छा बाईस जनवरी को?
हाँ।
आपको कैसे पता चला?
क्योंकि ये पूरे भारत में फैल चुकी है बात।
अच्छा। चीनू बोलो जय श्री राम। तो सामने जो खेत में गेहूँ लगे हुए हैं वो अब काफ़ी बड़े हो गए हैं ऊँचे ऊँचे हो गए अलग ही दिखने लग गए हैं। सूरज भी ढलने लगा है। और वेदू भी बैठ गया उसे साइकिल चला रहे थे ना उसे घुमा रहे थे अब तो बैठ गए।
थक गया।
इतनी जल्दी थक गए। अच्छा स्कूल में भी बहुत परेशान होता है ना सुबह का जाता मेरा बच्चा थक गया।
गुदगुदी होती है।
गुदगुदी होती है। हमारे चीनू को तो होती नहीं है। क्यों चीनू नहीं होती ना चीनू? चीनू को तो होती नहीं है।
यहाँ वेदू चीनू को हवा में गोल गोल घुमा रहा था। बहुत ही प्यारा लग रहा था। उसे बहुत अच्छा लगता है ऊपर घुमाना, पर हम ज़्यादा उसे घुमाने नहीं देते क्योंकि डर लगता है कि उसके हाथ से गिर नहीं जाए, क्योंकि वो छोटा खुद भी है ना, इसलिए। पर एक बार उसे राउंड घुमाने दिया। वो उसके साथ बहुत खुश था। चीनू भी बहुत ज़ोरों से हंस रहा था, उसे बहुत अच्छा लगता है। पर ऐसे में क्या होता है, छोटे बच्चों के हाथों में दर्द होने लगता है, इसलिए ज़्यादा नहीं घुमाने देते उसे।
तो ये मेरे आज के कपड़े हैं जो सूख चुके हैं, थोड़े बहुत गीले हैं जो लेट डाले थे तो वो तो कल तक ही सूखेंगे, धूप दिखाना पड़ेगा उनको। तो बाकी ये जो कपड़े हैं ना, इनकी मुझे गीली करनी पड़ेगी तो मैं इनको जल्दी से जमा के रख देती हूँ।
थोड़ी ही देर में चीनू के पापा भी आ गए थे भोपाल से। रिपोर्ट सभी बढ़िया हैं, बाबूजी भी एकदम बढ़िया हैं, उन्होंने उनकी दवाइयाँ ले आए थे। तो चीनू भी खुश हो गया था, ट्रॉली में वो घूम रहा था और खुश हो गया उसके पापा को देख के। उसके पापा उसके लिए जाम लाए थे क्योंकि उसे जाम पसंद है, खाता नहीं है, पर हाँ एक दो कोल खा लेता है, फिर थूक देता है क्योंकि अभी उसके दांत नहीं आए ना। तो जाम कट की हम सभी ने, जाम थोड़ी थोड़ी खाई, सभी ने एंजॉय की, बाबूजी को भी दे के आए। तो ये बहुत ही बड़ी जाम थी, तो बहुत ही यम्मी है, पर जो घर की जाम रहती है ना उसका टेस्ट कुछ अलग ही रहता है, तो ये भी अच्छी लगी। ठंड बहुत थी इसलिए उसके बाद हमने बनाया खाने में भरता बाटी और हाथ भी सेका और हमने हमारा भरता बाटी बहुत एंजॉय किया, बहुत टेस्टी था। हम एंजॉय करते हैं हमारा भरता बाटी। श्री राधे राधे।